हे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं भाई आप लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। दोस्तों, आज के समय में जापान देश की पूरी दुनिया में एक अलग ही पहचान है। ये देश टेक्नोलॉजी और डेवलपमेंट के मामले में दुनिया में सबसे आगे माना जाता है। पूरी दुनिया आज रोबोट्स को अपने देश में धीरे धीरे इंट्रोड्यूस कर रही है। वहीं जापान पिछले कई सालों से रोबोट्स का इस्तेमाल कर रहा है। यहाँ तक कि कई रेस्टोरेंट्स में खाना भी रोबोट्स के द्वारा ही सर्व किया जाता है। जापान की प्राकृतिक सुंदरता भी अद्भुत है। पूरे देश में ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी कमाल का है। आप कुछ ही देर में एक शहर से दूसरे शहर बुलेट ट्रेन की मदद से पहुंच सकते हैं। खाने पीने के मामले में भी जापान का दोस्तों कोई जवाब नहीं है। एडवेंचर एक्टिविटीज से लेकर ऐतिहासिक मंदिरों तक जापान में देखने के लिए बहुत कुछ है। जापान के सफर को आगे और भी ज्यादा मजेदार यहाँ के लोग बनाते हैं। दोस्तों, जापान के लोग बेहद ही नम्र स्वभाव के माने जाते हैं और मेहमानों की हर प्रकार की सहायता करने के लिए तैयार रहते हैं। किसी दूसरे देश में जाकर लोग अक्सर कंफ्यूज रहते हैं कि उन्हें कहाँ कहाँ घूमने जाना चाहिए। आज की इस वीडियो में हम जापान की 10 ऐसी जगहों के बारे में आपको बताएंगे जिन्हें आपको जापान यात्रा की अपनी विश लिस्ट में जरूर शामिल करना चाहिए। तो चलिए अब देरी न करते हुए आज की मजेदार वीडियो शुरू करते हैं। टोक्यो। दोस्तों, टोक्यो जापान की राजधानी भी है और इस देश का सबसे पसंदीदा टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी है। ये एक अल्ट्रा मॉडर्न सिटी है। पूरे दिन यहाँ सड़कों पर आपको चहल पहल देखने को मिलेगी। यहाँ के थीम रेस्टोरेंट यकीनन आपको काफी इंप्रेस करेंगे। रोबोट्स द्वारा सर्व किए जाने वाले रेस्टोरेंट भी आप यहाँ देख सकते हैं और न सिर्फ नॉन वेज लवर्स के लिए बल्कि वेजिटेरियन और वीगन लोगों के लिए भी टोक्यो में खाने के ढेरों ऑप्शंस मिल जाएंगे। फैशन की आपको यहाँ कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी। गगनचुंबी इमारतें और स्काई स्क्रैपर से आप पूरे शहर का नजारा देख सकते हैं। 634 मीटर ऊंचे टोक्यो स्काई ट्री से शहर का खूबसूरत नजारा आप देख सकते हैं। टोक्यो और जापान का आप इतिहास जानना चाहते हैं तो इंपीरियल पैलेस की सैर एक बार आप जरूर करें। इसका निर्माण 17वीं शताब्दी के दौरान किया गया था। मेजी श्राइन और सेंसोजी टेम्पल टोक्यो की शान है। शायद ही किसी देश या शहर में कोई पर्यटक फिश मार्केट जाना पसंद करेगा, लेकिन टोक्यो शहर की सुक्जी फिश मार्केट भी पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करती है। अगर आप पार्टनर के संग टोक्यो घूमने जा रहे हैं तो निजुबाशी ब्रिज जैसी रोमांटिक जगह जरूर विजिट कीजिए। इनके अलावा Tokyo, Disneyland, Disney Sea, Ghibli museum, team lab, Borderless और शिंजुकु जैसी जगह भी आप टोक्यो में घूम सकते हैं। क्योटो। सैकड़ों सालों तक क्योटो ही जापान की राजधानी रहा था। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान इस शहर को काफी नुकसान पहुंचा था। अगर आपके पास जापान में घूमने के लिए सिर्फ एक दिन का समय है तो आप सिर्फ क्योटो शहर घूमने जाएं। यहाँ पर दोस्तों आपको ट्रेडिशनल जापान की झलक देखने को मिलेगी। बैम्बू फॉरेस्ट, लकड़ी के tree house, racket gravels and garden सहित ऐतिहासिक मंदिर आप यहाँ देख सकते हैं। मंदिरों से आने वाली आवाज मन को शांति प्रदान करती है। खासतौर पर हिगाशियामा और अरशियामा की पहाड़ियों पर बने मंदिर आप जरूर देखें, वो आपको बहुत पसंद आएंगे। जापान की पारंपरिक टी सेरेमनी में आप हिस्सा ले सकते हैं। यहाँ कई लोग किमोनो जैसी पारंपरिक ड्रेसेस में भी नजर आएंगे। अगर आप मार्च अप्रैल के महीने में क्योटो जाते हैं तो यहाँ चेरी ब्लॉसम के बहुत ही सुंदर पेड़ आपको देखने को मिल जाएंगे। इसकी जैसी सुंदरता शायद ही आपको कहीं और देखने को मिले। हर साल 1 करोड़ से ज्यादा सैलानी क्योटो घूमने के लिए आते हैं। 17वीं सेंचुरी में बने निजो कैसल और 8वीं शताब्दी में बना क्योटो इंपीरियल पैलेस इस शहर की सबसे ऐतिहासिक साइट मानी जाती है।
नाओशिमा, ये एक बेहद ही खूबसूरत आइलैंड है दोस्तों, जो सेटो इनलैंड सी के किनारे मौजूद है। इसे घोस्ट टाउन और रूरल आइलैंड भी कहा जाता है। जापान में अगर आपको सुकून के पल व्यतीत करने हैं और शहर की भीड़ भाड़ देखकर आपका मन भर गया है तो इस आइलैंड पर आप जा सकते हैं। यहाँ समंदर के किनारे आप कई डिशेस का लुत्फ भी ले सकते हैं। साइकिलिंग के जरिए आप इस आइलैंड की सैर कर सकते हैं। यहाँ की आर्ट गैलरीज और खुले में बने स्कल्पचर्स की तस्वीरें पर्यटक जरूर अपने कैमरे में कैद करते हैं। चीचू आर्ट म्यूजियम और बिनीज हाउस म्यूजियम भी आपको काफी पसंद आएगा। जापान के कई महान कलाकारों ने इस आइलैंड को बेहतर बनाने के लिए अपना योगदान दिया है। फिशिंग करने का शौक है तो वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। इस आइलैंड पर हर 3 साल में एक बार सिटोची ट्रिनेल फेस्टिवल का आयोजन होता है, जहां पर आर्ट, ड्रामा, म्यूजिक और डांस की झलक तो आपको देखने को मिलेगी ही, साथ ही जमकर पार्टी करने का मौका भी जरूर मिलेगा। ओसाका। ओसाका जापान का तीसरा सबसे बड़ा शहर है और एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है। ये शहर मौज मस्ती के लिए जाना जाता है। देर रात तक पार्टी करनी हो या स्ट्रीट फूड का लुत्फ उठाना हो, हर तरीके से ये शहर बिल्कुल परफेक्ट है। डोटोनबोरी का कल्चर आपको जरूर पसंद आएगा। यहाँ पर ढेर सारे रेस्टोरेंट्स, पब्स एंड बार्स बने हुए हैं, जहाँ पर आप पूरी रात पार्टी कर सकते हैं। अगर आपको शॉपिंग करना पसंद है तो आप ओसाका के शिनसाइबाशी एरिया में जा सकते हैं, जहाँ कई डिपार्टमेंटल स्टोर्स और मॉल्स बने हुए हैं। मॉल्स के बाहर बनी स्ट्रीट मार्केट से आप किफायती दामों में भी शॉपिंग कर सकते हैं। ओसाका कासल इस शहर का प्रमुख आकर्षण का केंद्र है। इस महल को पहली बार 1586 में बनाया गया था और उसके बाद से लेकर आज तक कई बार इसको दोबारा बनाया जा चुका है। इस महल की ऊंचाई 58 मीटर है। ओसाका के यूनिवर्सल स्टूडियोज, हैरी पॉटर की दुनिया की झलक आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा भी ओसाका में करने के लिए बहुत कुछ है। ओमेदा स्काई बिल्डिंग और टुसुटेनकाकू टावर से आप शहर का खूबसूरत नजारा देख सकते हैं। सुमियोशी श्राइन और शितेनोजी टेम्पल इस शहर में मौजूद दो बेहद खास रिलीजियस साइट्स हैं। माउंट फूजी, ये जापान की सबसे ऊंची चोटी है और एक प्रमुख टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी है। हर साल 10 लाख से ज्यादा सैलानी इस पहाड़ की चढ़ाई के लिए आते हैं। हाइकिंग और ट्रैकिंग का शौक रखने वाले लोगों के लिए ये जगह किसी जन्नत से कम नहीं है। इस पर्वत की ऊंचाई 3776 मीटर है। ये 100 किलोमीटर दूर टोक्यो शहर से भी नजर आता है। साल 2013 में इसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया गया था। माउंट फूजी असल में दोस्तों फूजी हैकोन इजू नेशनल पार्क का हिस्सा है। यहाँ से सनराइज का नजारा बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। जापान को लैंड ऑफ राइजिंग सन कहा जाता है क्योंकि पूरी दुनिया में सबसे पहले सूर्योदय यहीं पर होता है। माउंट फूजी की चढ़ाई आप दिन में शुरू करें, रात को माउंटेन हट्स में रुकें और कैंपिंग करें और अगले दिन सुबह उठकर वापस अपनी चढ़ाई पूरी करें और सबसे पहले सनराइज को देखें। माउंटेन फूजी की तलहटी में कई शानदार झीलें बनी हुई हैं। निक्को, इसे जापान में टेम्पल टाउन या मंदिरों के शहर के नाम से जाना जाता है और इसे भी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। ये शहर पहाड़ी इलाकों में मौजूद है। पतझड़ के मौसम के दौरान इस शहर की सुंदरता अद्भुत हो जाती है। चारों तरफ से ये शहर जंगलों से घिरा हुआ है। टोशोगु श्राइन यहाँ का सबसे प्रसिद्ध और ऐतिहासिक मंदिर है। इस मंदिर में काफी ज्यादा भीड़ भाड़ होती है।
ऐसे में सुबह अगर आप यहाँ पर जाएं तो आपके समय की काफी बचत हो सकती है। वैसे तो इस शहर को बसाने की शुरुआत सन 1600 के दौरान शुरू हुई थी, लेकिन भगवान बुद्ध की पूजा यहाँ पर बहुत पहले से की जा रही है। टेकिनो श्राइन पर हाइकिंग का मजा भी आप निक्को शहर में ले सकते हैं। शिंक्यो ब्रिज और किगॉन फॉल्स फोटोग्राफी के लिए सबसे ज्यादा लोकप्रिय है। दूर दूर से लोग यहाँ पर फोटोग्राफी करने के लिए आते हैं। निक्को शहर में जगह जगह आपको आर्किटेक्चर और कला के खूबसूरत नमूने नजर आएंगे। हिरोशिमा। हिरोशिमा शहर के बारे में भला कौन नहीं जानता। यह होन्शू आइलैंड पर स्थित है। 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा दुनिया का पहला ऐसा शहर बना था जिस पर परमाणु बम से हमला किया गया था। उस हमले के जख्म आज तक भी लोग भूल नहीं पाए हैं। आधे से ज्यादा शहर पूरी तरह तबाह हो गए थे और दूसरे विश्व युद्ध के बाद नए सिरे से शहर बसाया गया। इस शहर की सबसे प्रमुख जगह है पीस मेमोरियल म्यूजियम और इसकी चारों ओर बने पार्क बहुत ही अच्छे हैं। दूसरे वर्ल्ड वॉर की कई निशानियां यहाँ पर देखी जा सकती हैं। इसके अलावा आप victim memorial cenotaph, the flame of peace और एटॉमिक बॉम्ब डोम भी देखने जा सकते हैं। हिरोशिमा शहर के साथ ही आप मियाजिमा आइलैंड के पास इत्सुकुशिमा श्राइन पर मौजूद फ्लोटिंग टोरी गेट पर भी विजिट करिए। यकीनन ये जगह दोस्तों आपको बहुत पसंद आएगी। खाने की बात करें तो हिरोशिमा में आप ओकोनोमियाकी की डिश ट्राई अवश्य कीजिए। दोस्तों यहाँ का जो पैनकेक होता है ना, वो बहुत ही अच्छा होता है। घूमने के बाद अगर आप थक जाएं तो शुकेन गार्डन में टी कंपनी सेरेमनी भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। नारा। इस शहर को सबसे पहले हीजो क्यो के नाम से जाना जाता था और इसे जापान की पहली राजधानी होने का दर्जा भी प्राप्त है। इस शहर की स्थापना सन 710 ईस्वी में की गई थी और आज ये यूनेस्को के विश्व ऐतिहासिक धरोहरों की सूची में शामिल है। यहाँ से सन 784 ईस्वी में राजधानी को नागाओका शिफ्ट कर दिया गया था। कई ऐतिहासिक मंदिर यहाँ पर बने हुए हैं जिनमें 7 मंदिर सबसे प्रमुख माने जाते हैं। ग्रीन नारा पार्क में आपको ढेरों हिरन देखने को मिल जाएंगे। तोदाईजी टेम्पल में 16 मीटर ऊंची गोल्ड और ब्रॉन्ज की बनी भगवान बुद्ध की प्रतिमा काफी प्राचीन है और इस मूर्ति को देखकर ऐसा लगता है जैसे साक्षात भगवान बुद्ध यहाँ पर विराजमान हो। इस मंदिर परिसर में दोस्तों डाईबुत्सु then बना हुआ है जो दुनिया में सबसे बड़ा लकड़ी का हॉल माना जाता है। कोफुकुजी टेम्पल भी आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा। आप क्योटो शहर के बाद नारा शहर घूमने का प्लान बना सकते हैं क्योंकि ये शहर क्योटो से केवल 1 घंटे की दूरी पर ही स्थित है। ओकिनावा। ओकिनावा दोस्तों एक आर्किपेलागो है जिसके अंतर्गत 150 से ज्यादा आइलैंड्स आते हैं। लंबे समय तक ओकिनावा रियुक्यू एम्पायर का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन 19वीं शताब्दी के दौरान जापान ने इसे अपने देश में शामिल कर लिया। ये मेनलैंड जापान से 2000 किलोमीटर साउथ में क्यूशू और ताइवान के बीच में स्थित है। यहाँ के समुद्री तट बेहद ही खूबसूरत हैं। इन बीचेस पर आप स्कूबा डाइविंग के साथ साथ कई सारे वाटर स्पोर्ट्स एंजॉय कर सकते हैं। इशिगाकी यहाँ का सबसे फेमस बीच है। जापान से दूर होने और लंबे समय तक अलग किंगडम होने के कारण यहाँ का कल्चर, आर्किटेक्चर और डिजाइन जापान से बिल्कुल अलग है। ओकिनावा में चुरोमी एक्वेरियम बना हुआ है। इस एक्वेरियम में एक कुरोशियो टैंक है जिसके अंदर 60 से ज्यादा प्रकार की प्रजातियों के जलीय प्राणी रहते हैं। इनमें गिगेंटिक व्हेल शार्क्स और ग्लाइडिंग मांटा रेज भी शामिल है। एक्वेरियम के बाहर कई पूल भी बने हुए हैं जिनमें डॉल्फिन, सी टर्टल्स और मैनेटी जैसे प्राणी आप देख सकते हैं।
ताकायामा ये एक छोटा सा शहर है जो जापान एल्प्स के नॉर्थ में बसा हुआ है। यहाँ पर पारंपरिक तरीके से बने हुए वुडन हाउसेस देख किसी का भी मन इस शहर में रहने के लिए करने लगा। सुबह के समय नदी के किनारे बाजार लगते हैं जहाँ आप ताजे फल खरीद सकते हैं। नदियों पर बने पुल के ऊपर खड़े होकर आप शानदार तस्वीरें भी क्लिक करा सकते हैं। यहाँ मिटाराशी डैंगो डिश भी आप जरूर ट्राई कीजिए जो राइस बॉल से तैयार की जाती है। टाकायामा में ही हिडा फॉल्क विलेज नाम से ही एक जगह है और इस जगह की सैर आप किसी भी कीमत पर मिस ना करें। यहाँ से आप हैंडीक्राफ्ट का भी अच्छा सामान खरीद सकते हैं। टाकायामा का कल्चर भी दोस्तों आपको जापान से थोड़ा अलग लग सकता है। ओसाका और टोक्यो शहर की तरह यहाँ बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ या शोर शराबा भी नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये थी जापान की 10 सबसे प्रसिद्ध टूरिस्ट डेस्टिनेशंस। इनके अलावा भी जापान में ढेरों जगह है जहां पे आप घूमने के लिए जा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक और शेयर जरूर करें और आने वाली वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें जिससे आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, अपना बहुत ख्याल रखिए। Bye bye, take care.